हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्यूटी सीक्रेट इन हिंदी में हादिक स्वागत है फ्रेंड्स सर्द्यों का मोसम आते ही आपके पैरों की एडिया फटनी शुरू हो जाती है पैरों की देकबाल ना रखने आदी से हो सकता है फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में आपको अपनी फटी एडियो का इलाज घर पर ही करना बताएंगे उससे पहले हम आपको बता दे कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर ले इसके लिए आपको इस वीडियो के नीचे देगे रैड बटन पर क्लिक करना है फ्रेंट्स हम आपको अपनी फटी एडियो का इलाज घर पर ही करना बताएंगे उसके लिए आपको जिन सामगरी की जरूरत है वह इस परकार है एक चमच निम्बू करस एक चमच शहद एक चमच जैतून का तेल दो चमच ब्राउन शुगर आधा टब भरा हुआ पानी इसके लिए आप सबसे पहले एक टब में गुन-गुना पानी लीजे और पानी में अपने पैरों को 15-20 मिनट तक बिगो कर रखिए ऐसा करने से आपके पैरों में नर्महट आ जाएगी फिर एक बरतन लीजे और उस बरतन में उपर दिये गए सारे इंग्रेडियेंट्स को मिक्स कर लीजे अब इस मिक्स पेस्ट को अपने पैरों पर धिरे धिरे लगा कर मालिश कीजे और अपने पैरों को तब में थोड़ी देर तक भिगो कर रखिए ऐसा हफते में तीन बार करने से आपकी पैर सुन्दर और कॉमर हो जाएंगे और आपको अपनी फटी एडियों से रहत मिलेगी आप चावल के आटे का इस्तमाल करके भी अपने पैरों की फटी एडियों को सुन्दर बना सकते है चावल का आटा हमारी डेट स्किन को सुन्दर बनाने में बहुत हल्ग करता है चावल के आटे का स्क्रब बनाने के लिए आप तीन चम्मत चावल का आटा, दो चम्मत शहद और एक चम्मत सेब का सिर्का लीजिए और तीनों को मिला कर एक पेस्ट बना लीजिए अगर आपके पेरों की एडिया ज्यादा फटी हुई है तो पेस्ट में जातून का तेल या बादाम का तेल मिला लीजिए इसके बाद आप अपने पेरों को 20 मिनट तक पानी में बिगो कर रखिए और स्क्रब से अच्छी तरह अपने पेरों को स्क्रब कीजिए ऐसा हफते में दो बार करने से आपके पेर साफ हो जाएंगे So friends, इन टिप्स को यूज कीजिए और अगर आपको ये beauty tips पसंद आई है तो लाइक कीजिए और अपने friends और family के साथ भी जरू शेयर कीजिए ऐसी ही और जानकारिया पाने के लिए आप हमारे चैनल beauty secrets in Hindi को सब्सक्राइब कीजिए कोई question पूछने के लिए आप हमारी वीडियो पर comment भी कर सकते हैं Thank you